Hello students, welcome to the online classes of R L academy. Students, upon writing chapter में article writing and speech writing सीख रहे थे। कुछ टॉपिक्स पर मैं आपको आर्टिकल्स एंड स्पीच है वो सिखा चुका हूँ। अगर आपने लास्ट वीडियोस वॉच नहीं की है आर्टिकल एंड स्पीच से रिलेटेड, जितनी भी मैंने वीडियोस आपको यानी कि करवाई है उन सब के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल रहा हूँ। वहाँ से आप क्या कर सकते हो, उन लिंक को ओपन करके वीडियो को वॉच कर सकते हो। और उसके बाद आज की जो वीडियो है जिस पे अपन स्पीच सीख रहे हैं उसको आप अच्छे से वॉच कीजिए, कॉपी के अंदर नोट कीजिए। तो आज का जो टाइटल रहने वाला है स्पीच का, उसका नेम है work is worship. Work is worship जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, काम ही पूजा है, कि कार्य ही पूजा है। इस पे एक स्पीच देना है। तो स्पीच का फॉर्मेट मैं बच्चों आपको बता चुका हूँ। सबसे पहले कैपिटल लेटर में आप क्या करोगे, टाइटल लिखोगे, उसको अंडरलाइन कर दीजिए, उसके बाद एक लाइन छोड़िए। और स्पीच दे रहे हो तो ये ऊपर की ये जो लाइन्स है ये मैं आपको सारी वीडियोज़ के अंदर ये बार बार समझा चुका हूँ कि आप सबसे पहले गुड मॉर्निंग बोलिए। गुड मॉर्निंग बोलने के बाद नई लाइन में आप क्या लिखोगे, जिनके सामने आप स्पीच दे रहे हो उन सब का नेम आप यानी कि पुकारोगे। जैसे ऑनरेबल चीफ गेस्ट, सम्माननीय मुख्य अतिथि, रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल सर, वर्दी टीचर्स, गुणवान यानी अध्यापकगण, एंड my dear friends और मेरे प्रिय दोस्तों। ये लाइंस आपको यानी कि फिक्स लाइंस है, ये आपको लर्न कर लेना है। उसके बाद अपना परिचय दे दीजिए, जो स्पीच दे रहा है वो अपने बारे में बताएगा। जैसे कौन की आई मोहित, उसके बाद a student of class twelfth इतना लिख दीजिए। और उसके आगे आप बता दीजिए कि today I am going to express, कि आज मैं जा रहा हूँ एक्सप्रेस करने, व्यक्त करने, my views, मेरे विचार, ऑन the topic of, किस टॉपिक पे, अब जो आपने टाइटल लिखा है वही टाइटल यहाँ पे डाल दोगे, work is worship, कि आज मैं यानी कि मेरा जो विचार है वो व्यक्त करने जा रहा हूँ work is worship topic के ऊपर। इतने में कोई दिक्कत नहीं है आपके, आपने फॉर्मेट लर्न कर लिया होगा। उसके बाद आप लाइन छोड़िए और जिस टॉपिक से रिलेटेड आप यानी कि लाइंस लिख रहे हो, तो अब आपको यानी work is worship से रिलेटेड लाइंस लिखनी है और लास्ट में thank you लिख देना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, अपन शुरुआत करते हैं कि फ्रेंड्स की दोस्तों, Lord Krishna quotes in Gita, कि भगवान जो कृष्णा है उसका यानी कि कोट्स है गीता के अंदर एक कथन है, सूक्ति है दैट की no man can live without work, कि कोई भी आदमी है वो बिना काम के यानी कि नहीं रह सकता, even for a single moment, यहाँ तक एक सिंगल मोमेंट भी, एक सिंगल क्षण भी। तो कहने का मतलब क्या है कि दोस्तों लॉर्ड कृष्णा कोट्स यानी कि लॉर्ड कृष्णा, भगवान कृष्णा का यानी कि एक कोट्स है इन द गीता, गीता के अंदर, कि गीता के अंदर भगवान कृष्ण ने क्या बात बोली है कि no man can live without work, कि कोई भी आदमी है वो वर्क के बगैर नहीं रह सकता। Even for a single moment, यहाँ तक एक सिंगल क्षण भर तक यानी कि आदमी बिना काम के नहीं रह सकता, क्योंकि वर्क मेक्स अस हेल्दी, कार्य है वो हमें क्या रखता है, स्वस्थ रखता है एंड एक्टिव रखता है। कार्य हमें क्या रखता है, हेल्दी रखता है एंड एक्टिव रखता है। और it is also true said that, और ये सच कहा गया है, और ये भी सच कहा गया है कि वर्शिप द वर्क, कि वर्शिप द वर्क, कि काम की पूजा करे, नॉट द गॉड, किसकी, भगवान की पूजा न करे। बिकॉज, क्योंकि वर्क इज गॉड, काम ही भगवान है। कहने का मतलब अगर आप काम की पूजा करोगे तो आपको यानी कि जो चाहिए वो आपको यानी कि मिलेगा। तो कहने का मतलब आप काम की पूजा करोगे, सच्चाई से काम करोगे तो आप सफलता प्राप्त करोगे। तो सफलता प्राप्त करोगे तो आपको यानी कि किसी से प्रेयर करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप बड़े अधिकारी बन जाओगे तो लोग आपसे प्रेयर करेंगे। तो इसीलिए कहा गया है कि ये भी सच कहा गया है कि वर्शिप द वर्क, की काम की पूजा करें न कि भगवान की। बिकॉज वर्क इज गॉड, क्योंकि काम ही भगवान है। कहने का मतलब अगर आप काम सच्चाई से हृदय से काम करोगे तो कहने का मतलब लोग आपको भगवान यानी कि मानने लग जाएंगे, लोग आपकी यानी कि प्रेयर यानी आपकी पूजा करेंगे। वर्क प्रोवाइड्स अस फूड, और साथ में कार्य है वो क्या करता है, हमें खाना प्रोवाइड करता है, शेल्टर, शेल्टर रहने की जगह शरण देता है हमें, एंड एवरीथिंग, और प्रत्येक चीज़ दैट इज़ नीडेड, जो आवश्यकता है to live a happy life, यानी कि एक हैप्पी जीवन जीने के लिए वो सारी चीज़ें हमें कौन यानी प्रोवाइड कराता है, काम। तो इसलिए यानी कि काम की पूजा कीजिए, काम की पूजा करोगे तो आपको वो सब कुछ मिलेगा जो आपको यानी कि चाहिए। अब देखिए आगे क्या लिखा है कि one who does his और हर ड्यूटी, कि वह पर्सन जो करता है अपनी ड्यूटी करता है सिंसियरली, सच्चाई से, एंड ऑनेस्टली, ईमानदारी से कोई भी पर्सन यानी कि अपनी ड्यूटी करता है, गेट्स गुड्स रिजल्ट्स, वह गुड रिजल्ट्स, अच्छा परिणाम प्राप्त करता है। तो कहने का मतलब क्या है कि one who does his और हर ड्यूटी, कि कोई भी पर्सन चाहे लड़का हो या लड़की हो, वो अपनी ड्यूटी सिंसियरली करता है, सच्चाई से करता है या ईमानदारी से करता है, तो गेट्स गुड रिजल्ट्स, वो क्या प्राप्त करता है, अच्छा परिणाम प्राप्त करता है। व्हेन ही या सी, जब काम करने वाला ही है या सी है, वर्क्स, काम करते हैं, विद हाफ हार्टेडली, आधे हृदय से काम करते हैं, आधे मन से काम करते हैं, तो ही या शी इज बाउंड, तो वे बंध जाते हैं, टू बी फेल्ड, मतलब असफलता में बन जाते हैं, मतलब वो कभी सफल नहीं हो पाते हैं। मतलब आप सच्चाई से ईमानदारी से काम करोगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आप यानी कि क्या कर सकते हो, can get यानी सक्सेस, सफलता प्राप्त कर सकते हो। लेकिन ही या सी वर्क्स, ही या सी काम करता है कैसे, यानी आधे हृदय से, तो वह असफलता के यानी बंधन में बंध जाएंगे। So we can say that, इसलिए हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, as is work so is the result, कि जैसा आपका कार्य होगा वैसा ही आपका रिजल्ट होगा। मतलब आप सच्चाई से, ईमानदारी से यानी कि काम करोगे तो आपको सफलता मिलेगी, अगर आप यानी आधे हृदय से काम करोगे तो आप असफलता में यानी कि बंध जाओगे। तो अपन कह सकते हैं नो वर्क नो अचीवमेंट, कोई काम नहीं तो कोई उपलब्धि भी नहीं, आपको उपलब्धि के लिए यानी कि काम करना पड़ेगा। अब आगे देखिए बच्चों कि गॉड is himself busy, भगवान है वो स्वयं बिजी है इन हैंडलिंग द यूनिवर्स, इस पूरे ब्रह्मांड को हैंडल करने में, कि भगवान खुद यानी कि इस दुनिया को, इस ब्रह्मांड को हैंडल करने में व्यस्त है। तो then why should we not remain busy, तो हमें क्यों नहीं बिजी रहना चाहिए इन डिस्चार्जिंग our duties, हमारी ड्यूटी की पालना करने में, कि हमें यानी कि कार्य करने में क्यों नहीं बिजी रहना चाहिए। तो कहने का मतलब भगवान खुद यानी बिजी है तो हमें भी अपने कार्य में यानी लगे रहना चाहिए। We should always keep in our mind, हमें हमेशा हमारे माइंड में यही बात रखनी चाहिए, work is worship, कि काम ही पूजा है। और लास्ट में स्टूडेंट्स आप क्या लिख दोगे, स्पीच एंड करोगे। तो thank you very much, आप इस तरह से यानी कि ज़रूर लिखे, और आपको इस तरह से लिखोगे तो आपको फुल मार्क्स है वो यानी कि मिल जाएंगे। तो work is worship स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। एक बार दोबारा देख लेते हैं इसका कि आपको दोबारा रिवीजन नहीं करना पड़े। तो देखिए कि फ्रेंड्स लॉर्ड कृष्णा कोट्स, यानी कि भगवान जो दोस्तों भगवान कृष्णा है उसका कोट्स है, उसके यानी कि क्या कोई बात है गीता के अंदर कि कोई भी पर्सन है वो बिना वर्क के नहीं रह सकता, बिना कार्य के नहीं रह सकता, even for a single moment, यहाँ तक एक सिंगल मोमेंट भी नहीं रह सकता कोई भी आदमी, क्योंकि वर्क आदमी को हेल्थी बनाता है और एक्टिव बनाता है। और ये भी सत्य है कि वर्क वर्शिप द वर्क, काम की पूजा करे न कि भगवान की, क्योंकि वर्क is God, काम ही भगवान है। और वर्क हमें फूड प्रोवाइड करता है, शेल्टर प्रोवाइड करता है, एवरीथिंग, प्रत्येक चीज़ जो हमें ज़रूरत है live a happy life, happy जीवन जीने के लिए। अब आगे वन who does, यानी जो करता है हिज या हर ड्यूटी, हिज या हर ड्यूटी करता है सिंसियरली और ऑनेस्टली, यानी कि सच्चाई से और ईमानदारी से ड्यूटी करता है, वो गेट्स गुड रिजल्ट्स, अच्छा परिणाम प्राप्त करता है। और जब ही या she works with half heartedly, जब जब ही या सी यानी कि कार्य करते हैं आधे हृदय से, तो ही या शी is bound, वो बंध जाते हैं टू बी फेल्ट, मतलब असफलता में। इसलिए हम कह सकते हैं एज is work, जैसा आपका काम होगा सो is the result होगा।
नो वर्क नो अचीवमेंट, कोई काम नहीं तो कोई उपलब्धि नहीं। गॉड स्वयं यानी बिजी है इस दुनिया को हैंडल करने में, तो why should we not remain busy. तो हमें बिजी क्यों नहीं रहना चाहिए इन डिस्चार्जिंग आवर ड्यूटीज़, हमारी ड्यूटी को डिस्चार्ज करने में, हमारे कर्तव्य को निर्वहन करने में। तो इसलिए हमें हमारे माइंड में एक ही बात ध्यान में रखनी चाहिए बच्चों, work is worship, काम ही पूजा है। इस तरह से आप लिख दोगे और लास्ट में थैंक यू वेरी मच। अगर आपको video अच्छी लगी है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.